हम ये जानेंगे कि ये चार्ज आखिर क्यों कटता है और इससे बचने के लिए हम क्या करें। आपको बता दें कि bank of baroda ने अप्रैल 2023 से जीरो बैलेंस वाले बेसिक बचत खाते में ये चार्ज शुरू किया है। कैश विड्रोल पर यह चार्ज लागू हो चुका है। यदि आपका जीरो बैलेंस वाला जनधन अकाउंट है या BSBD account, उसमें आप हर महीने में चार बार पैसे फ्री निकाल सकते हैं। चार बार की लिमिट पूरी होने के बाद में जब आप पैसे निकालेंगे या ट्रांसफर करेंगे तो उसमें आपको बीस रुपए प्लस जीएसटी देना होगा, यानी तेईस रुपए साठ पैसे। ये चार्ज आपको चार बार की फ्री लिमिट पूरा होने के बाद में प्रति ट्रांजैक्शन पर देना होगा। यानी जैसे ही आप खाते से महीने में चार बार पैसे निकालने या पैसा ट्रांसफर करने की लिमिट पूरी करते हैं, उसके बाद पांचवी बार से ये चार्ज कटेगा। आप यदि आईएमपीएस द्वारा पैसे किसी को भेजेंगे या कहीं पर एनईएफटी करते हैं या फिर बैंक मित्र के पास जाकर पैसा निकालते हैं तो भी पांचवी बार से तेईस रुपये साठ पैसे आपको देने होंगे। जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सुविधाएं जो हैं, इनमें पांचवी बार से चार्ज पे करना होगा। भले ही आप ब्रांच जाकर पैसे निकाल रहे हो या आप बैंक मित्र के पास से पैसा निकाल रहे हो, एटीएम से या आधार पेमेंट सर्विस से पैसा निकाल रहे हो या आईएमपीएस कर रहे हो या एनईएफटी कर रहे हो, तो महीने में कुल चार debit transaction ही फ्री है। तो जीरो बैलेंस अकाउंट यानी BSBD account scheme में इसका ध्यान रखें। यदि आप ये चार्ज देना नहीं चाहते तो आपको अपना खाता जनरल स्कीम में कन्वर्ट करवाना होगा, जिसमें आपको आपकी ब्रांच कैटेगरी के हिसाब से एक हज़ार या दो हज़ार रुपये रुपये एवरेज बैलेंस रखना होगा। उसके बाद ये चार्ज लागू नहीं है। दोस्तों, इस संबंध में आपका कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई करेंगे। ऐसे ही वीडियोज के लिए Digital Banking India चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।